महामारी के समय भारत के फार्मा इंडस्ट्री की बहुत सराना की गई है आज ये इंडस्ट्री चार लाग करोड रुपिय से जादा की है और कहां ये जा रहा है कि 2030 तक भारत की फार्मा इंडस्ट्री करीब 10 लाग करोड रुपिय की हो जाएगी अब ये फार्मा इंडस्ट्री आगे बढ़ेगी तो इसका क्या मतलब हुआ इसका मतलब ये हुआ कि इस दसक में फार्मा इंडस्ट्री को आज की तुल्णा में कई गुना जादा युवाओं की जरूरत पड़ेगी कि रोजगार के अनेक नए अउसर आएंगे साथ्यों आज देश में कि आटो मोबाइल और आटो कंपोनेंट्स इस इंडस्ट्री में भी बहुत तेजी से बढ़र देखने को मिल रही है फिलहाल ये दोनों इंडस्ट्री बारा लाग करोड रुपे से जादा की है आने वाले वर्षों में इसके और बढ़ने के उम्मीद है इस ग्रोथ को सम्हालने के लिए ओटो मोबाइल इंडस्ट्री को भी बहुत सारे संख्या में नए युवों को की जरुवत होगी नए लोगों की जरुवत पड़ेगी रोजगार के अंगिलित आउसर बनेंगे आपने देखा होगा कि इन दिनों फूर्ड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के महत्री की भी काफी चर्था होती है भारत का फूर्ड प्रोसेसिंग मार्केट पिछले साल करीब करीब 26 लाग करोर रुपिय का था अब अगले तीन साड़े तीन साल में ये सेक्टर करीब 35 लाग करोर रुपिय का हो जाएगा यानि जितना विस्तार होगा उतने अधिक युवकों की जरूरत पड़ेगी उतने नए रोजगार के मोके खुल जाएंगे